नमस्कार आप देख रहें बगानी 24 बड़ी कबर गीता सार सुनकर आत्म भीवोर हुए गुवासी चमपारन रतन आप रभाकर सुकला गुरुजी ने सुनाई गीता सार गुरुजी एक माह के लिए गुवा में अध्यात्म धर्में वाम विभित धार्मी का नुष्ठान के लिए गुवा में उपस्तित है जिसके दोरान गीता सार कथा के अंतरगत गुरुजी ने कहा कि आपका सार्थी कौन है आपके जीवन का बागड़ोर कौन संभाल रहा है ब दोर्योधन का सार्थी दोर्योधन का सलाहकार शकुनी है और पांड़ों का सलाहकार कृष्ण है इसलिए दोर्योधन बल में धन में सबमें सक्तिसाली था लेकिन हार गया और पांड़ों सबमें कमजोर थे लेकिन जीत गए क्या मायने रखता है मायने यह नहीं रखता है कि आप धनवान है आप बिद्वान है, गुणवान है नहीं, मायने यह रखता है कि आपके रथ का सारथित तो कौन कर रहा है आपके जीवन का बागदोर किसके हाथ में है यदि आपके जीवन का बागदोर सकुने के हाथ में है तो आप जीवन रुपी महाभारत हार जाएंगे और यदि आपके जीवन रुपी रत का पहिया, रत का बागदोर, रत का लगाम कृष्ण के हाथ में है तो आप साधन हीन होने के बाद भी जीत जाएंगे आपका ड्राइवर कौन है अरजुन के ड्राइवर कौन है कृष्ण है न हमारे जीवन का माघदरशक कोन है गुरू कोन है सलाहकार कोन है शंपुन गीता का सार यहीं है जिस ओर भगवान कह देते हैं पांड़ उसी ओर चल देते हैं कुछ नहीं सोचते, क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं यदि आज स्रिक्रिष्ट ने कहा है, इस ओर जाना है, तो उसी ओर जाना है आज यदि इस ओर जहाले चलोगे, वही मैं चलोगे